पार्ट दस है, केंद का मैथेमेटिक्स, पार्ट सेबन है, सर्किल का, जो मेट्री में सर्किल चल रहा है, एंसी आटी से सिलेवस उदाहरंदो, इसमें दिया हुआ है क्यंद्र ओ बाले बृत पर बाहि बिंदू टी से दो असपर्श रेखाएं, टी पी तथा टी क्यू की की गई है, क्यंद्र ओ बाले माना कि ओ क्यंद्र बाला कोई बृत है, तो क्यंद्र ओ बाले बृत पर बाहि बिंदू टी ये बिंद्र से बाहर का बिंदू टी है, तो बिंदू टी से दो असपर्श रेखाएं, टी पी तथा टी क्यू की गई है, तो काता है, सिद्ध कीजिए कौन P T Q, P T Q, बराबर 2 O P Q, O P Q का दो गुना, यानि अगर हम लोग मान लें, ये कौन मान लोग ठीटा है, ये अलफा है, प्रस्ट में है, कोई बिरित है, जिसके बाहर कोई बिंदू T है, T से T P और T Q, दो असपर्ष रेखाएं ठीकी गई है, इतनी ही बात दी हुई है, तो कहता है, सिद्ध कीजिए, कौन P T Q, T T Q, यानि ये कौन, जिसको अलफा माने है, बराबर, O P Q का दो गुना, O P Q का दो गुना, यानि ठीटा का दो गुना ये होगा, क्या साविश कर रहा है, समझ गया, तो लिखेंगे हम लोग दिया हुआ है, दिया हुआ है की, T P A B M T Q, T P A B M T Q, तो केंदर वाले ब्रीद पर दो असपर्स रेखाए हैं, तो और केंदर O है, तो केंदर वाले ब्रीद पर तो साबित करना है की, P T यानि कौन P T Q बराबर 2 O P Q, देखो P T Q, P T Q को अलफा माल लिए, यानि अलफा बराबर 2 O P Q, O P Q को थीटा माल लिए, यानि 2 थीटा, ये शाबित करना है, इसमें बनावट की आवस्चाक्ता है, O को Q से मिला देंगे, तो बनावट में आ गया केंदर O को, O को Q से मिला आया, इतने बाद को समझा, इसको उतार लो, इसके बाद प्रूफ रहा जाता है वनली, अब प्रूफ में तिर्भूज P O Q, तिर्भूज P O Q, एक सम्धी बाहूँ तिर्भूज होगा, सोचो तो, क्यों होगा सम्धी बाहूँ तिर्भूज, O के अंदर है, O P भी तिर्जिया है, और O R भी तिर्जिया है, है न, यानि, O P बराबर, O P बराबर O Q, बराबर R, इसलिए सम्धी बाहूँ तिर्भूज है, और सम्धी बाहूँ तिर्भूज में समान भुजा के सामने का कौन समान होता है, ये अगर ठीटा हुआ तो ये भी ठीटा होगा, इसी लिए कौन O, P, Q, O, P, Q बराबर O, Q, P, O, Q, P, बराबर ठीटा होगा ना, इसके बाद T, Q असपर्ष रेखा है, Q असपर्ष बिंदू है, असपर्ष बिंदू से गुजरने बाली तिर्जा Q, O, असपर्ष रेखा T, Q पर लंब होगा, भगन जी, यहां लिखेंगे, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि, असपर्ष बिंदू से गुजरने बाली तिर्जा असपर्ष रेखा पर लंब होती है, तो असपर्ष बिंदू Q स के गुजरने बाली तीड़या Q O T Q पर लंब होगा यानि क्या लिखंगे O Q लंब Q किस पर T Q पर T Q पर तथा असपर्स T P भी तो असपर्स रहा था पी असपर्स बिंदू है तथा ओपी लंब होगा टीपी पर होगा ना तथा ओपी लंब टीपी जब ये लंब होगा तब ये ये पूरा कॉन कितना हो या ये कॉन हो जाएगा 90 दिग्री अता कॉन ओक्योटी बरावर 90 दिग्री तथा ये भी कोन 90 दिग्री हो जाएगा कॉन ओपी टी लंब है कोन ओपी टी बरावर 90 दिग्री होगा अब देखो ये पूरा है 90 ये है चीटा तो ये कॉन कितना होगा ये कॉन 90 में से ये ठीटा घाटा दो 90 मैनस ठीटा होगा इसी लिए कौन TQP कौन TQP यानि ये कौन अजोर PQO दोनों मिला करके 90 होगा कौन TQP जोर PQO PQO बराबर 90 दिग्री और TQP TQP पलस PQO ये तो ठीटा है जोर ठीटा बराबर 90 दिग्री इसी लिए कौन TQP बराबर 90 दिग्री मैनस ठीटा होगा इसको समीकरन एक मान लो ये कौन हो गया तुमको ये कौन 90 दिग्री मैनस ठीटा इतना इतना कौन इसी तरह ये पूरा को नब्य है ये है theta तो ये कोण कितना हवा 90-theta यानि इसी तरह कोण tpq किसको उतार लो तो पहले है इसी तरह कोण tpq यानि ये कोण जोर ये कोण 90 डिग्री होगा तुभी तिर्जिया लंब है असपर्स रेखा पर तो लिख सकते हैं कौन TPQ पलस कौन ये कौन यानि OPQ OPQ बराबर 90 डिग्री और कौन TPQ OPQ OPQ ये कौन ठीटा है तो पलस ठीटा बराबर 90 डिग्री इसलिए कौन TPQ बराबर 90 डिग्री मैनस ठीटा समी करन दो अग तिर्भूज के तीन कोनों का योग कितना होता है 120 डिग्री होता है न चुकि तिर्भूज के तीन कोनों का योग बराबर एक 60 डिग्री तो तिर्भूज TPQ में TPQ में किनों को जोरो कौन T पलस कोन TPQ TPQ पलस ये कोन ये कोन हो गया पलस ये कोन यानि कोन TQP TQP बराबर एक 60 डिग्री होगा मान बेठाओ कोन T है अलफा TPQ ये कोन भी है 90 डिग्री मैनस थीटा तो 90 डिग्री मैनस थीटा पलस TQP ये भी है 90 डिग्री मैनस थीटा समीकरन एक और दो से दोनों का मान निकला है बराबर 180 डिग्री तो ये हो गिया और अलफा जोर 90 नबे एक 60 डिग्री मैनस थीटा मैनस थीटा मैनस थीटा मैनस तू थीटा बराबर 180 डिग्री और अलफा अब पलस एक 60 को आगे ले जाओ अलफा मैनस तू थीटा बराबर 180 डिग्री अब पीछे बाला एक 60 डिग्री मैनस हो जाएगा 180 डिग्री तो दोनों का किया 0 हो गया और अलफा मैनस तू थीटा बराबर 0 इसलिए अलफा बराबर तू ठीटा, अब अलफा देखो किसको माने हो, अलफा है कौन टी, तो कोन टी, क्यू काउन सा है, ये है ठीटा, है न, तू ठीटा, यानि तू हो गिया, कौन ओ पी क्यू, कौन ओ पी क्यू, प्रूब यहाई साबिद करना है, देखलो, इसको एक बार संद्शेप में बतला दे की समझ गिया ठी कह रखो